ते दूस्तों आज हम जिस बंदे के बारे में बात करने वाले हैं वो कोई सिंगर नहीं लेकिन बहुत सारे सिंगर आज उनके साथ काम करना चाहते हैं मैं बात कर रहा हूँ रूपनबाल के बारे में आप जिनको रूपनबाल के बारे में नहीं पता मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ रूपनबाल का जनम अमरिसर पंजाब में हुआ जब वे 10th grade में थे तो वे अपनी फैमिली के साथ कैनेडा मूव हो गए रूपनबाल एक यूट्यूबर, एक्टर, कॉमेडियन और डिरेक्टर हैं वो पहले यूट्यूब पर वीडियोज डाला करते थे कॉमेडी वाली अपने फ्रेंड जस्रेंड के साथ वहीं से वो थोड़े फेमस हुए और उन्हें पंजाबी मूवी में काम करने का मोका मिला अलोंग बिद हर भजन मान उसके बाद उन्हें एक और मूवी की बाई जी तुसी घेंटो लेकिन अब वो काम करते हैं as a वीडियो डिरेक्टर in पंजाबी मूजिक इंडस्ट्री उनकी खुद की कमपनी है रूपनबल फिलम्स करन ओजला की most of the वीडियो रूपनबल ही डिरेक्ट करते हैं और इसके साथ उन्हें और भी बहुत सारे पंजाबी सिंगर्स की वीडियो डिरेक्ट कर रखी है और यह बात कहना गलत नहीं होगा कि आज के टाइम he is number one वीडियो डिरेक्टर in पंजाबी मूजिक इंडस्ट्री as well as in इंडिया क्योंकि हर बड़ा आर्टिस अब उनके डिरेक्शन में काम करना चाहता है वो सब दिख वी रहा है अभी गुरू रंधाबा का गाना आया था पंजाबियां दी थी उसे रूपनबल नहीं डिरेक्ट किया था अब जो गुरू की अलबम आने वाली है उसे भी रूपनबल ही डिरेक्ट कर रहे है यही नहीं अभी रिसेंटली योयो हनी सिंग के साथ काम कर रहे है हनी सिंग ने तीन गाने शूट किया है जिसे रूपनबल नहीं डिरेक्ट किया है यह सब चीजों को देखते हुए यह कहना गलत नहीं होगा कि रूपनवल आज के टाइम वैस्ट डिरेक्टर है